हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टू स्टडी विद कंसेप्स तो देखिए आज से हम लोग कारेंट अफैस है ना आज से हम लोग करेंट अफैस स्टार्ट करेंगे है ना मैं कुछ कारण वर्ष डेरी लाइफ प्लासे अभी नहीं ले पा रहा हूँ लेकिन मैं आप लोगों के एक्जाम पास में है ना चाहे वह आपका बैंक का रेलवे का भी तो मैं आपको एटलिस्ट कुछ ना कुछ तो मैं पढ़ाओं तो इसलिए मैंने सोचा है की अब हम लोग डेली धना अब हम लोगा डेली करेंट अपैस करने वाले है इस करेंट अफ 100 questions आपको करवाँगा कितने top 100 questions सभी मन्त के clear होगे सभी लोगों को और यह अपन डेली पढ़ने वाले हैं यह अपन लोग अव डेली पढ़ने वाले हैं clear होगे अपन हर एक class में ज्यादा बड़ी class नहीं रहेगी है ना 10 मिनट या 20 मिनट की रहेगी ठीक है अपन डेली यहाँ पर 20 कोशन 15 से 20 है ना 15 से 20 कोशन हम डेली करेंगे तो यह मानके चलिए कि हमारा 5 से 7 दिन में एक मन्त का वन मन्त का करेंट अफेर खतम हो जाएगा clear क्योंकि मैं आपको वो सारे टॉप 100 कोशन में आपको करवाने वाला हूँ जो as it is आपको एक्जाम में देखने को जरूर भी लेंगे क्या इतनी चीज़े clear है ठीक है as it is आपको देखने को मिलेंगे क्या इतनी चीज़ clear है ठीक तो यह हो गई बाते हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं कहां से अगस्त से है ना मैं आपको अगस्त का करवा रहा हूँ ठीक है फिर मैं आपको जून जुलाई और फिर सप्तेम्बर का करवाँगा clear हो गया सबसे पहला हम अगस्त का कर रहे हैं अच्छा ऐसा करेंगे एक काम करते हैं पान ऐसा करेंगे कि अगस्त का कर लेते हैं अगस्त के बाद सेप्तेम्बर सेप्तेम्बर और जो जून रहेगा जून और सेप्तेम्बर यह दोनों अपन साथ में लेकर चले हुआ होगा और रिजनींग की ग्लियर होगे सभी लोगों ताकि आपका जो बैंक के इस parents हैं वह bank के लिए थे पढ़ ले जो रेलवे के हैं वो रेलवे के लिए अच्छे से पढ़ ले और जो ऐसे सी के हैं वह ऐसे सी के लिए अच्छे से पढ़ लिसिघर हो तो ये भाईया अगस्त का अपना क्या है पार्ट फर्स्ट है है ना अगस्त का मैं आपको क्या बता रहा हूँ पार्ट फर्स्ट बता रहा हूँ अगस्त के करेंट अफेर का तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं अगर आप लोग चैनल में अगर आप लोग नए हैं तो भा आपकी स्क्रीन पर हिंदी इंग्लिश दोनों में हैं कि who has been appointed as the additional and independent director of Great Eastern Shipping Company Limited with effect from August 1, 2020 Great Eastern Shipping Company Limited 1, 2020 से प्रभावी के अतिरिक और स्वतन्त निदेशन की रूप में किसे नियुक्त किया गया है तो आप सभी लोगों को इसका आंसर पता होगा कौन है वो? वो है 24th RBI Governor कौन थे 24th RBI Governor? पताईए वो थे उर्जीत पटेल clear हो गया तो उर्जीत पटेल को additional and independent director of Great Eastern Shipping Company Limited का यहाँ पर मतलब इन्हें director बनाये गया है clear हो गया उर्जीत पटेल जो कि क्या थे? 24th न मैं आपको दूसरे कलर से कर देता हूँ अगर आपको नहीं देख रहा होगा तो यह क्या थे? 24th RBI Governor थे अच्छा यह अगर 24th RBI Governor थे तो अभी 25th अभी present में 25th RBI Governor कौन है? तो आपका अंसर क्या होगा सर? शक्ति कांत दास clear होगे सभी लोग को? शक्ति कांत दास clear है? ठीक चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट कोशन की ओर चलते हैं सोनम टी शेरिंग लेपचा का नितन हो गया था वो कौन थी? तो वो थी सर्फ फोक मुजीशन कौन थी? फोक मुजीशन कहां से थी? कहां से बिलॉंग करती थी? वेस बेंगाल से clear हो गया तो इस चीज का भी आपनों घ्यान रखेगा क्योंकि यहां से भी current affair का question बनता है next question क्या है हमारा? ली तेंग हुई ठीक है ना? ली तेंग हुई who is in news recently is the farmer president of which country? तो भया ली तेंग हुई हाल ही में किस देश के पूर्व राश्टती है तो ये चीज हमको भली भाती पता होना चीए किसके है ताइवान की? किसके है ताइवान? और ताइवान का अगर मैं आपसे क्या पूछ लूँ capital? तो ताइवान का capital क्या है? ताइवान का capital? क्लियर हो गया सभी लोगो एग्जाम में पूछा जा सकता है ताइवान का capital तो आपको पता होने दिये सकता है कि चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट कोशन क्या है? नेक्स्ट कोशन है दा महराष्ट गवर्मेंट एफ्रूव्ड दा महराष्ट एग्री बिजनस नेट्वर्क मैगनेट ना इसका देहान रखेता मैगनेट महराष्ट सरकार में लगपक एक हजार करोड रूपए कि महराष्ट एग्री बिजनस नेट्वर्क मैगनेट परियोजना को मनजूरी दी निमलिखित में से कौन सा बैंक परियोजना को सकतर परसेंट निधी प्रधान करेगा तो यह अगस्त के अगस्त 2020 के मैं आपको करेंट अफेर बता रहा हूँ उससे यह कोशन है तो इससा अंसर क्या है सर एशियन डेवलक्मेंट बैंक है ना ADB, क्या हो जाएगा ADB, Asian Development Bank, तो Asian Development Bank इन्हें क्या देगा 70% fund, क्लियर हो गया सभी लोगों, है न, 70% निधी प्रदान करेगा Asian Development Bank महराष्ट सरकार को, क्लियर हो गया, अगर मैं आपसे पूछ हूँ कि Asian Development Bank का headquarter कहाँ है, तो आपका answer क्या होगा, Asian Development Bank का headquarter कहाँ पर है, तो इसका headquarter है कहाँ, फिलिपिन्स, जो जो मैं आपको चीजें बता रहा हूँ, इस सारे exam point of view से काफी important है, फिलिपिन्स में इसका headquarter है, Asian Development Bank की स्थापना कब हुई थी, establishment, अगर मैं आपसे बात पर हूँ, तो 19 दिसंबर 1966 बहुत बार question में पूछा जा चुका है, headquarter भी पूछा जा चुका है exam में, और established, आपका year और date के साथ पूछा जा चुका है, 19 दिसंबर 1966, clear होगे सभी लोगों, अगर मैं आपसे पूछू कि इसके chairman कौन है, इसके chairman कौन है, तो आपका answer जाओगा, chairman कौन है, तो ये है M. Asakawa, clear होगे सभी लोगो, M. Asakawa, या तो सिवाब Asakawa ध्यान रख लो, गर M, M से भी उनका कुछ है, वो मुझे ध्यान में नहीं आ रहा, clear तो Asakawa ध्यान रख लो, governor पॉन है, महराष्ट सरकार के governor पॉन है, तो भगत सिंग कोश्यारी, है ना, भगत सिंग कोश्यारी, clear होगे या, राइटिंग तो थोड़ा से एक बार, आप लोग समझ लीजेगा, राइटिंग तोड़ी अच्छी नहीं या, बट मैं आपको आपको डिक्रेक कर देता हू महराष्ट सरकार के जो governor है, वो कौन है, भगत सिंग कोश्यारी, clear होगे सभी लोगों, चला, आगे बढ़ते हैं, next question क्या है, next question यहाँ पर हमको दे रखा है, कि हर्याना forest department, हर्याना forest department used drone for aerial seeding to increase green cover in arableeds recently, which IIT designed the seeding drone, किस IIT ने seeding drone को design किया है, यह ध्यान रखेगा कि किस IIT ने किया है, तो वो है सर्थ IIT कानपूर, IIT कानपूर ने seeding drone को जाई है design किया है, clear होगे सभी लोगों, किसनी चीज़े clear है है, हर्याना, हर्याना का हमें CM पता है, कौन है हर्याना के CM, मनोहर लाल खटर, मनोहर लाल खटर, ठीक, अच्छा, गवर्नर कौन है, देखो, CM, गवर्नर, करेंसी, कैपिटल, यह सारी चीज़े पूछी जाती है, एक्जाम में, एक नाएक कोश्चन आना है, नैशनल पार्क वगेरा, लेक वगेरा, एक नाएक कोश्चन आसे बनना ही है, clear हम वो साथ में लेकर चल रहे हैं, तो हर्याना, CM कौन मनुहर्लाल खट्ट है, गवर्नर कौन है, गवर्नर, चलो गवर्नर आपलोग कमेंट करके बताएंगे क्या, जल्दी बताईए, ठीके, चलो, तो एक नान परिएगा हर्याना के जो गवर्नर है, वो आपलोग मुझे कमेंट करके बताना, यह न, पूरा चलो, मैं आपको हिंट दे देता हूँ, सत्यादेव, सत्यादेव, ठीके, अब इनका पूरा नाम आप लोग मुझे कमेंट करके बताएंगे, क्लियर होगे सबी लोग को, चलो, आगे बड़े, आगे बड़े, नेक्स्ट कोश्चन, वर्ल्ड बेस्ट फीडिंग वी, WBW, is observed annually on August 1-7, what is the theme of WBW 2020, 2020 is the World Best Feeding Week की theme क्या थी, तो इसकी theme क्या थी ध्यान रखेगा, support breastfeeding for a healthier planet, क्या थी सब, support breastfeeding for a healthier planet, clear, चलो, आगे चलो, आगे चलते हैं, find the person who has been appointed as 14th Comptroller and Auditor General, जिसे हम क्या किना है, keg of India, तो हमें बताना है कि 14th keg, पॉन न्यूक्द हुए है, 14th नियंत्रक और महालिखा परिशक के रूप में किसे न्यूक्द किया गया है, तो भीया ध्यान रखेगा, GC मुर्मू, GC मुर्मू मतलब क्या, गिरिश चंद्र मुर्मू, गिरिश चंद् मुर्मू क्या है, 14th keg है, Comptroller and Auditor General of India, clear, keg की जो बाते हैं, वो हमारे constitution में कौन से आर्टिकल में कही गई है, तो वो है सर 148, ध्यान रखेगा, exam में पूछा जा सकता है, और बहुत बार पूछा जा चुता है, 148, 148, ठीक है, 148 में, keg के बारे में, Constitutions में, हमारे keg के बारे में कहा गया है, clear, अच्छा, ये तो है 14th CAG, अगर मैं आपके पूछू कि 13th CAG कौन थे, 13th CAG कौन थे, तब आपका आंसर क्या होता, तब आपका आंसर होता, राजीव महर्षी, क्लियर हो गया, राजीव महर्षी, अगर मैं आपके पूछता कि 1st CAG कौन थे, तब आपका आंसर क्या होता, वी नरहरी राव, तब आपका आंसर क्या होता, वी नरहरी राव, क्लियर हो गया सभी लोगों को, अब आप लोगों को कमेंट करके बताना है, कि जो वी नरहरी राव है, जो की 1st CAG थे, वो कब बने थे, वो कौन से एर में बने थे, क्लियर हो गया सभी लोगों को, चला, आगे बने हैं, नेक्स्ट कोशिन क्या है सब, नेक्स्ट कोशिन है, विच कंट्री इस गोइंग तो होस्ट दा 13th एडिशन ऑफ इंडियन पीमियर लेक, IPL 2020, देखे, IPL 2020 जो है, वो सेप्तेमबर है न, 19 सेप्तेमबर से स्टार्ट हो थे सटार्ट है न, 10 नवंबर तक, उनमें सप्तेमर से 10 नवंबर तक, तो यह कहां पर होस्ट किया जा रहा है, 13th IPL, कहां पर होस्ट किया जा रहा है, तो यह है सर, United Arab Emirates, UAE में, यह न, UAE में, UAE की कैपिटल क्या है, तो इसकी कैपिटल क्या है, अबुधा भी, अगर मैं आपसे इसकी करेंसी पूछूं तो करेंसी क्या है तो करेंसी क्या है से दिरहम ना दिरहम क्लियर हो गया सभी लोगों को तो UAE का कैपिकल है अबुदाभी करेंसी है दिरहम 13th IPL जो है वो 19 सक्वेमर से दसना उमर करती भी चलेगा और यह कहां का कौन होस्ट चल रहा है UAE क्लियर हो गया कहां पर होने वाला यह यूए इतनी चीज़े क्लियर है क्या इतनी चीज़े क्लियर है ठीक है आगे बढ़े चला अच्छा एक चीज़ और ध्यान रख लू कि को से साल में हुआ था तो 2018 एकजाम में पूछा जाता है ठीक है फर्स IPL जो हुआ था वह 2008 में हुआ था जल्दी से आप लोग मुझे कमेंट करके बताएगा कि 2019 में विनर कौन था IPL का 2019 में IPL का विनर कौन था एक्लियर हो गये सभी लोगों विनर कौन था अमर सिंग करें क अमर सींग जिनका हाली मनिधन हो गया वो एक कौन थे तो भया वो एक प्रसिद्ध पॉलिटीशियन थे clear है सभी लोगों को अमर सींग प्या के कौन थे एक प्रसिद्ध पॉलिटीशियन थे clear उनकी जो constituency थी कंस्की 2NC जो थी वो कहां की थी UP की थी है तो कहां से थी UP से थी उत्रपदर से थी क्लियर होगे सभी लोगों तो ये कोशन एक्जान पूछा जा सकता है next question who has been appointed as the MD and CEO of HDFC bank with effect from October 27, 2020 तो भाई या HDFC bank के MD और CEO किसे बनाया गया है या बनाया जाएगा तो वो है कौन शशिधर जगदीशन कौन है शशिधर जगदीशन शशिधर जगदीशन को MD और CEO बनाया जाएगा HDFC bank का clear HDFC bank का headquarter HDFC HDFC bank का headquarter कहां है सर इसका headquarter है मुंबई में clear हो गया तो ये भी एक्जान पूछा जा सकता है इसको थोड़े से ध्यामिटेगा तो इस question का अंसर आपको clear है कि MDC किसे बनाया रहा है तो शशिधर जगदीशन को ये जितने भी आज मैंने आपको questions करवाए हैं सारे important है ठीक है ये आपको यहां से एक नाइक question देखने को जरूर मिलेगा और हम लोग यहां पर डेली पढ़ने वाले हैं हम लोग यहां पर डेली आज तो खेर मैंने से दसी question लाए हैं ठीक है तो अगर आपको यह class अच्छी लगी हो तो like करिएगा comment करिएगा जो भी मैंने आप लोगों से पूछा है वह homework है ना जो जो मैंने आपको पूछा है वह comment box में answer दीजेगा और share करिएगा channel को भी और यह class को भी clear है करिए लगगा फूछा है ओपता कर दो Exodus